दोस्तों, किसी पेड़ के एक मामूली से पत्ते से आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? अगर मैं आपसे कहूँ कि एक आम सा दिखाई देने वाले पत्ते के अंदर आपको दिल के लिए, पेट के लिए और यहाँ तक कि डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए भी बेशुमार फ़ायदे मिलते हैं, तो शायद आपको लगेगा कि मैं बात को बढ़ा चढ़ा के बोल रहा हूँ। लेकिन ये सच है दोस्तों, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं पीपल के पत्ते के बारे में, इससे मिलने वाले कुछ अनबिलीवेबल हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पीपल के पत्ते से मिलने वाले कुछ बहुत ही ज़बरदस्त हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में, इन पत्तों को आपको किस तरीके से यूज़ करना चाहिए इस बारे में, और लास्टली कुछ ज़रूरी प्रिकॉशंस के बारे में भी हम बात करेंगे जो कि इन पत्तों को यूज़ करते वक्त हमें लेनी चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, पीपल का पेड़ पूरे इंडिया में आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगा, हर जगह ये लगा हुआ पार्क्स वगैरह में आपको दिख जाता है। पीपल के पेड़ की बहुत सारी रिलीजियस मान्यताएं हैं, जैसे कि हिंदू धर्म में इसको दैवीय पेड़ माना जाता है, इसकी पूजा की जाती है। वहीं बुद्धिस्ट लोग भी पीपल के पेड़ को बहुत ही ज़्यादा पवित्र मानते हैं, क्योंकि लॉर्ड बुद्धा जो थे उनको पीपल के पेड़ के नीचे ही ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। वैसे यहाँ पे हम रिलीजियस मान्यताओं के बारे में बात नहीं करने वाले हैं, बल्कि हम साइंस बेस्ड हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में बात करने वाले हैं। वैसे तो पीपल की पत्तियां, छाल और फल दोस्तों ये तीनों ही चीज़ें मेडिसिनल बेनिफिट्स रखती हैं, लेकिन यहाँ इस वीडियो में हम इसके सिर्फ पत्तों की बात करेंगे और पत्तों को भी सिर्फ उबाल कर पीने से मिलने वाले फ़ायदों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले और पीपल के पत्तों से मिलने वाले बेनिफिट्स के बारे में जानने से पहले मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ शेयर करना चाहता हूँ, और वो न्यूज़ ये है कि अब Healthy Hamesha चैनल आपको इंग्लिश लैंग्वेज में देखने को भी मिल जाएगा। दोस्तों, आप लोगों ने मेरे इस Healthy Hamesha चैनल को बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट किया है, बहुत पसंद किया है, और आप लोगों के इस सपोर्ट की ही वजह से हमने सिर्फ तीन साल के अंदर साढ़े तीन मिलियन सब्सक्राइबर्स का आंकड़ा पार कर लिया है। एंड I know कि आप में से बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो कि नॉर्थ इंडिया को बिलोंग नहीं करते हैं या फिर जिन्हें हिंदी उतनी अच्छी से समझ में नहीं आती है और इसी वजह से उन्हें हमारी वीडियोस को देखने में, समझने में प्रॉब्लम होती है। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए और अपने इस मिशन को और ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए हमने अपना एक नया चैनल लॉन्च किया है जिसका नाम हमने रखा है Healthy Hamesha एक्स। इस नए चैनल में आपको इसी तरह की ऑथेंटिक और reliable health information English language में मिलती रहेगी। तो अगर आप हमारी वीडियोस को इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो हमारे इस नए चैनल को यानी Healthy Hamesha एक्स को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हमारे इस नए इंग्लिश चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो वहाँ इस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे इस नए चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए अगर आप इंग्लिश में वीडियोज़ को देखना चाहते हैं। पीपल के पत्तों का सबसे पहला फ़ायदा आपको मिलता है डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए। पीपल के पत्तों को उबाल कर पीने से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम इम्प्रूव होता है। आयुर्वेद में तो दोस्तों हज़ारों साल से इस इफेक्ट का जिक्र होता आया है, लेकिन अब फाइनली मॉडर्न साइंस भी इससे एग्री करती है।
रिसर्च में पाया गया है कि पीपल के पत्तों के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट एंजाइम्स और बहुत सारे वॉलेटाइल कंपाउंड्स होते हैं जो कि आपके अंदर कब्ज़ को दूर करते हैं, गैस्ट्रिक अल्सर्स को ठीक कर देते हैं और लूज मोशन को या इंडाइजेशन की प्रॉब्लम को भी बहुत हद तक ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपका पेट कमज़ोर है और इस तरह की परेशानियाँ आपको रहती हैं तो आप पीपल के पत्तों को उबाल कर उसकी चाय पीना शुरू कीजिए, इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। दूसरा फ़ायदा आपको मिलता है हार्ट के लिए। पीपल के पत्तों की चाय बनाकर पीने से बैड कोलेस्ट्रॉल कम होता है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और नसों के अंदर होने वाले इन्फ्लेमेशन को और फ्री रेडिकल डैमेज को भी ये रोकता है। और इन सभी चीज़ों का जो एक कंबाइंड इफेक्ट होता है वो ये कि आपके अंदर दिल की बीमारियाँ जैसे कि ब्लॉकेज या हार्ट अटैक वगैरह होने का जो रिस्क होता है वो कम हो जाता है। तो अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ रहता है, ट्राइग्लिसराइड्स आपके बढ़े हुए हैं या फिर आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, तो ऐसे में आपको as a supplementary treatment peepal के पत्तों की चाय पीनी शुरू कर देनी चाहिए। पीपल का पत्ता डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। साइंटिफिक रिसर्च में अब ये बात भी साबित हो चुकी है कि पीपल के पत्तों के अंदर हाइपोग्लाइसेमिक गुण होते हैं और इसी गुण की वजह से आपके अंदर डायबिटीज़ की जो शुगर होती है, यानी जो बढ़ी हुई शुगर होती है, वो कम होने लगती है और डायबिटीज़ कंट्रोल में आने लगती है। तो अगर आप एक डायबिटिक पेशेंट हैं और कोई ऐसी नेचुरल चीज़ को इस्तेमाल करना चाहते हैं जो कि बिना किसी नुकसान के आपकी डायबिटीज़ को कंट्रोल में रख सके, तो आप पीपल के पत्तों की चाय बनाकर पीजिए, इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। डायबिटीज़ के अलावा पीपल का पत्ता ऐसे लोगों के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है जो कि अस्थमा या फिर सीओपीडी से पीड़ित हैं। तो अगर किसी को अस्थमा है या बीड़ी सिगरेट की वजह से सीने में बलगम जमा रहता है, सांस लेने में परेशानी होती है, तो ऐसे में पीपल के पत्तों में पाए जाने वाले एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टी की वजह से ये जमा हुआ जो बलगम होता है फेफड़ों में, ये साफ़ होने लगता है और सांस लेने में आसानी होती है। पीपल के पत्ते बॉडी को डिटॉक्स भी करते हैं दोस्तों। हमारी बॉडी में और ब्लड में जो हार्मफुल टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं, पीपल के पत्ते इनको बॉडी से बाहर निकालने का काम करते हैं, जिससे बॉडी और हमारा ब्लड दोनों प्योरीफाई होते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि हमारी बॉडी में अलग-अलग मेटाबॉलिक प्रोसेसेस होने के नतीजे में कुछ हार्मफुल बाई प्रोडक्ट्स भी पैदा होते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें भी पैदा होती हैं जो हमारे लिए नुकसानदेह होती हैं। अमूमन जो इस तरह के बाई प्रोडक्ट्स होते हैं, इनको हमारी बॉडी अपने आप ही बॉडी से बाहर निकालने का काम करती रहती है, हमारी स्किन के ज़रिए, हमारी किडनीज़ के ज़रिए और आंतों के ज़रिए। लेकिन कई बार गलत खाने पीने की वजह से या फिर बहुत ज़्यादा अनहेल्दी लाइफस्टाइल की वजह से हमारी बॉडी जो है वो इन हानिकारक चीज़ों को बॉडी से पूरी तरह से फ्लश आउट नहीं कर पाती है और इसीलिए ये धीरे-धीरे हमारी बॉडी में जमा होते रहते हैं और अल्टीमेटली बहुत सारी बड़ी-बड़ी बीमारियां इनकी वजह से पैदा हो सकती हैं। पीपल के पत्तों को उबाल कर पीने से सभी तरह के हार्मफुल टॉक्सिन्स बॉडी से फ्लश आउट होते हैं और इसकी वजह से हम इस तरह की सभी छोटी बड़ी बीमारियों से बचे रहते हैं और हमारा स्वास्थ्य भी बेहतर बनता है। पीपल हमारी मेमोरी को भी बढ़ाता है, हमारी याददाश्त को भी इम्प्रूव करता है। पीपल के पत्तों को अगर आप पानी में उबाल के पीते हैं तो इससे हमारा दिमाग तेज़ होता है।
ये नर्वस सिस्टम को भी मजबूत बनाता है और पीपल के पत्तों की चाय हमारे ब्रेन के लिए एक टॉनिक का काम करती है, जिससे ओवरऑल जो हमारी मेंटल हेल्थ होती है वो बढ़िया बनती है। ब्रेन के साथ साथ किडनीज के लिए भी पीपल के पत्ते बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। जिन लोगों की किडनी ठीक से काम नहीं करती है, कमज़ोर हो जाती है, यूरिया क्रेटिनिन बढ़ जाता है, तो ऐसे लोगों को पीपल के पत्तों की चाय पीनी चाहिए। इससे उनका यूरिया क्रेटिनिन भी कम होता है और किडनी फंक्शन भी इम्प्रूव होता है। दोस्तों, पीपल के पत्तों के इन सात फ़ायदों के बाद अब आइए बात करते हैं पीपल के पत्तों को किस तरीके से आपको उबाल कर इस्तेमाल करना चाहिए। तो पीपल के पत्तों की चाय बनाने के लिए आपको दो कप पानी लेना है और इसमें आपको करीब दो से तीन ताज़े पत्ते पीपल के लेके उन्हें हाथ से थोड़ा सा कुचल के डाल देना है और फिर इसको पानी को उबालना है। इतनी देर तक आपको इसको उबालना है जब तक कि ये पानी आपका जो है करीब आधा ना रह जाए। जब आपका ये पानी आधा रह जाए तो इसे आप छान के एक कप के अंदर निकालिए और ठंडा होने के लिए कुछ देर को रख दीजिए। जब ये पानी आपका ल्यूक वार्म रह जाए, यानी हल्का सा बिल्कुल गर्म रह जाए, तो इसके अंदर आप एक चम्मच जो है वो शहद डालिए और इसको मिला के सुबह सुबह खाली पेट रोज़ाना इसको पीजिए। वैसे अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो ऐसे में आपको इस चाय में शहद नहीं मिलाना चाहिए, ऐसे ही इसको बिना शहद के आपको पीना पड़ेगा। दोस्तों, पीपल के पत्ते जनरली पूरी तरह सेफ होते हैं और इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, लेकिन इन्हें कभी-कभी ओवरडोज में लेने से आपको नुकसान भी हो सकता है। यानी दिन में एक बार से ज़्यादा आपको पीपल के पत्ते इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। अगर पीपल के पत्तों को आप ज़्यादा क्वांटिटी में इस्तेमाल कर लेते हैं तो इसकी वजह से आपके अंदर स्किन एलर्जीज और इरिटेशन वगैरह की शिकायत हो सकती है। इसी के साथ साथ अगर आप प्रेग्नेंट हैं, यानी कोई ऐसी लेडी जो कि प्रेग्नेंट है या फिर लैक्टेटिंग मदर्स जो होती हैं, बच्चे को दूध जो पिलाती हैं, उनको कभी भी पीपल के पत्तों का सेवन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे पीपल के पत्तों से मिलने वाले कुछ ज़बरदस्त फ़ायदे। याद रखिए, पीपल के पत्ते आपको सिर्फ एक सप्लीमेंट के तौर पे ही यूज़ करने हैं, होल सोल इलाज के लिए आपको इसको इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपको कोई सीरियस प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके इसका प्रॉपर इलाज कराना भी आप बिल्कुल ना भूलें। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर भी कीजिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है, कुछ मुझसे आप पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं या फिर मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे भी आप मुझे डीएम करके पूछ सकते हैं या फिर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ कमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों मैं आपसे विदा चाहता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.